नमस्कार, मैं अमिताभ श्रीवास्तव स्वागत करता हूँ आप सबका अपने इस विशेष कार्यक्रम में जिसका नाम है नई धारा एकल। इस कार्यक्रम में हम लोग हर बार मिलते हैं किसी जाने माने अभिनेता या अभिनेत्री से और सुनते हैं उनसे उनकी पसंद की किसी साहित्यिक या नाट्यकृति का एक अंश। हमारे आज के अतिथि हैं प्रसिद्ध अभिनेता, लेखक, निर्देशक श्री सौरभ शुक्ला। सौरभ ने भी अपने करियर की शुरुआत rangmanch से ही की थी और दिल्ली में इन्होंने अपने कुछ दोस्तों के साथ मिलकर के एक theatre ग्रुप बनाया था जिसका नाम था साक्षी कला मंच। साक्षी कला मंच ने 80 और 90 के दशक में बहुत ज़बरदस्त काम किया। दिल्ली के theatre जगत में अपना एक नाम कमाया, एक दर्जा कमाया। उसके बाद सौरभ बम्बई आ गए और यहाँ पर वो फिल्मों और टेलीविज़न के साथ जुड़ गए, लेकिन उनका rangmanch का प्यार अब भी बरकरार है। आज सौरभ जी हम लोगों के लिए पढ़ रहे हैं प्रसिद्ध खंड काव्य रश्मिरथी का एक अंश। रश्मिरथी की रचना रामधारी सिंह दिनकर जी ने की थी सन उन्नीस सौ बावन में, और इस शीर्षक रश्मिरथी का अर्थ है सूर्य के किरण की रथ का सवार, और यह सवार है महाभारत की कथा का एक महानायक कर्ण। सौरभ जी हम लोगों को आज सुना रहे हैं इसी कविता से कृष्ण और कर्ण का एक संवाद।
मैत्री की राह बताने को, सबको सुमार्ग पे लाने को, दुर्योधन को समझाने को, भीषण विध्वंस बचाने को, भगवान हस्तिनापुर आए, पांडव का संदेशा लाए। दो न्याय अगर तो आधा दो, पर उसमें भी यदि बाधा हो तो दे दो केवल पांच ग्राम, रखो अपनी धरती तमाम। हम वही खुशी से खाएंगे, परजन पर अस्त्र न उठाएंगे।
दुर्योधन वो भी दे न सका, आशीष समाज की ले न सका, उल्टे हरि को बांधने चला, जो था असाध्य साधने चला। जब नाश मनुज पर छाता है, पहले विवेक मर जाता है। हरि ने भीषण हुंकार किया, अपना स्वरूप विस्तार किया। डगमग डगमग दिग्गज डोले, भगवान कुपित होकर बोले, जंजीर बढ़ाकर साध मुझे, हां हां दुर्योधन बांध मुझे। उदयाचल मेरा दीप्त भाल, भूमंडल वक्ष स्थल विशाल। भुज परिधि बंद को घेरे हैं, मैनाक मेरु पग मेरे हैं। दिपते जो ग्रह नक्षत्र निखर, सब हैं मेरे मुख के अंदर। दृग हो तो दृश्य अकांड देख, मुझमें सारा ब्रह्मांड देख। अंबर में कुंतल जाल देख, पद के नीचे पाताल देख। मुट्ठी में तीनों काल देख, मेरा स्वरूप विकराल देख। बांधने मुझे तू आया है, जंजीर बड़ी क्या लाया है। जो मुझे बांधना चाहे मन, पहले तू बांध अनंत गगन। हितवचन नहीं तूने माना, मैत्री का मूल्य न पहचाना। तो ले मैं भी अब जाता हूं, अंतिम संकल्प सुनाता हूं। याचना नहीं अब रण होगा, जीवन जय या कि मरण होगा। टकराएंगे नक्षत्र निखर, बरसेगी भू पर अग्नि प्रखर। फण शेष नाग का डोलेगा, विकराल काल मुंह खोलेगा। दुर्योधन रण ऐसा होगा, फिर कभी नहीं जैसा होगा। भाई पर भाई टूटेंगे, विष बाण बूंद से छूटेंगे। सोच क्या दृश्य विकट होगा, रण में जब काल प्रकट होगा। बाहर शोणित की तप्त धार, भीतर विधवाओं की पुकार। देखा ना तूने आदि सृजन, पर देख महाभारत का रण। मृतकों से पटी हुई भू है, पहचान कहां इसमें तू है। भगवान सभा को छोड़ चले, करके रण गर्जन घोर चले। सामने कर्ण सकुचाया सा, आ मिला चकित भरमाया सा। हरि बड़े प्रेम से कर धर कर ले चढ़े उसे अपने रथ पर। रथ चला, परस्पर बात चली, शमदम की टेढ़ी घात चली।
शीतल हो हरि ने कहा, हाय, अब शेष नहीं कोई उपाय। हो विवश हमें धनुष धरना है, क्षत्रिय समूह को मरना है। मैंने कितना कुछ कहा नहीं, विषव्यंग कहां तक सहा नहीं, पर दुर्योधन मतवाला है, कुछ नहीं समझने वाला है। चाहिए उसे बस रण केवल, सारी धरती का मरण केवल। दुर्योधन को बोधूं कैसे, इस रण को अवरोधूं कैसे? सब राह बंद मेरे जाने, हां एक बात यदि तू माने तो शांति नहीं जल सकती है, समराग्नि अभी टल सकती है। पा तुझे धन्य है दुर्योधन, तू एकमात्र उसका जीवन, तेरे बल की है आस उझे, तुझसे जय का विश्वास उसे। तू संग ना उसका छोड़ेगा, वो क्यों रण से मुख मोड़ेगा? क्या अघटनीय घटना कराल, तू ही तो कुंती का प्रथम लाल। मां का स्नेह पाया न कभी, सामने सत्य आया न कभी, पर कौन दोष इसमें तेरा, अब कहा मान इतना मेरा। चल होकर संग अभी मेरे, है जहां पांच भाई तेरे। बिछड़े भाई मिल जाएंगे, हम सब मिलकर आनंद मनाएंगे। रण अनायास रुक जाएगा, दुर्योधन स्वयं झुक जाएगा। संसार बड़े सुख में होगा, कोई ना कहीं दुख में होगा। सुन सुनकर कर्ण अधीर हुआ, क्षण एक तनिक गंभीर हुआ। फिर कहा, यह बड़ी माया है जो कुछ आपने बताया है। मैं ध्यान जन्म का धरता हूं, अक्सर ये सोचा करता हूं, कैसी होगी वो मां कराल, जो निज तन से शिशु को निकाल धाराओं में धराती है अथवा जीवित ही दफनाती है। सेवती मास दस जिसको, पालती उदर में रख जिसको, जीवन का अंश खिलाती है, अंतर का रुधिर पिलाती है। आती फिर उसको फेंक कहीं नागिन होगी वो नारी नहीं।
हे कृष्ण, आप चुप ही रहिए, इस पर ना अधिक कुछ और कहिए। सुनना ना चाहते तनिक श्रवण, जिस माँ ने मेरा किया जन्म। वो नारी नहीं कुलपाली थी, सर्पणी परम विकराली थी। पत्थर समान ही था, पुत्र से बढ़कर समाज प्रिय था। गोदी में आग लगा करके मेरा कुलवंश छुपा करके दुश्मन का उसने काम किया, माताओं को बदनाम किया। वो तो यशस्विनी बनी रही, सबकी भौं मुझ पर तनी रही। कन्या वो रही अपरिणिता, जो बीता वो मुझ पे बीता। जब रोज अनादर पाता था, कह शूद्र पुकारा जाता था। पत्थर की छाती फटी नहीं, कुंती तो तब भी कटी नहीं। पा पांच पुत्र फूली फूली, दिन रात बड़े सुख में भूली। कुंती गौरव में चूर रही, मुझ पतित पुत्र से दूर रही। अरे क्या हुआ कि जो अब अकुलाती है, किस कारण मुझे बुलाती है? कुंती जिस भय से भरी रही, तज मुझे दूर हट खड़ी रही। वो पाप अभी भी है मुझमें, वो शाप अभी भी है मुझमें। क्या हुआ? वो डर जाएगा, कुंती को काट न खाएगा। सहसा क्या हाल विचित्र हुआ, मैं कैसे पुण्य चरित्र हुआ। कुंती का क्या चाहता हृदय, मेरा सुख या पांडव की जय? हे कृष्ण, जरा ये भी सुनिए, सच है झूठ मन में गुनिए। भीतर जब टूट चुका था मन, आ गया अचानक दुर्योधन। कुंती ने केवल जन्म दिया, राधा ने मां का कर्म किया, पर कहते जिसे असल जीवन देने आया था दुर्योधन, वो नहीं भिन्न माता से है, बढ़कर सोदर भ्राता से है। है ऋणी कर्ण का रोम रोम, जानते हैं ये सूर्य सोम। तन मन धन दुर्योधन का है, ये जीवन दुर्योधन का है। सुख स्वर्ग से भी मुख मोड़ूंगा, केशव मैं साथ ना उसका छोड़ूंगा, मैं साथ ना उसका छोड़ूंगा।
बड़ा ही बेहतरीन पाठ किया सौरभ जी ने। उनसे जब पूछा कि इसका चुनाव उन्होंने क्यों किया, और दूसरे इसको सुनते हुए मुझे ये भी लगा कि इसमें कुछ पंक्तियां वो नहीं थीं जो कि दिनकर जी ने लिखी हैं। तो जो जवाब था सौरभ जी का, चलिए सुनते हैं उन्हीं से।
ये बिल्कुल सही है, आ, लेकिन मैं आ, इस जवाब से पहले मैं रश्मिरथी से मेरा कैसे परिचय हुआ, मैं उसके बारे में एक छोटा सा आपको बताना चाहूँगा कि मैं आ, कविताएं बहुत ज़्यादा नहीं पढ़ता था और ना ही अब भी बहुत ज़्यादा कविताएं पढ़ पाता हूँ। मुझे हर जो कि स्कूल में अगर आप बच्चों से पूछें तो बच्चे हिंदी कविता या अंग्रेज़ी कविता से भी दूर भागते हैं, क्योंकि कविताओं में एक मतलब होता है, उसकी लेयरिंग होती है, उसके पीछे जाना पड़ता है और वो अक्सर बच्चे समझ नहीं पाते हैं, तो बहुत भागता है आदमी कविताओं से। बल्कि एक बहुत मशहूर फिल्म भी है द डेड पोएट सोसाइटी, उसमें इस इस चीज़ को काफ़ी डील भी किया गया है। खैर वो एक अलग चीज़ है। तो आ, मैं National school of drama में आ, मैं ज्वाइन करना चाहता था, जो मैं कभी ज्वाइन नहीं कर पाया। आ, तो वहाँ पर एक इंटरव्यू से पहले एक पूरी पोथी आती है जिसमें कुछ स्पीच होती है, उसमें रश्मिरथी भी थी और वो पढ़नी थी, तो वो पढ़ के उसका रिसिटेशन करना था। तो मेरे फादर को मैंने बोला, मेरे फादर म्यूजिशियन थे और हिंदी के भी, मतलब वो he was a triple M A actually, music में थे, हिस्ट्री में थे और हिंदी में थे और बहुत अच्छे शिक्षक थे। तो आ, मैंने अपने फादर को बोला, मैंने मैंने बोला बाबा ये कविता आई है, ये कविता वविता मेरे को समझ में नहीं आती, तो समझ में नहीं आता पढ़े कैसे इसको और मतलब क्या निकाले। तो उन्होंने कहा अच्छा कौन सी कविता है, लाओ ज़रा दो। तो उन्होंने कविता पढ़ी। पढ़ने के बाद उन्होंने मुझे बुलाया और उन्होंने कहा कि सौरभ सबसे पहले इस कविता का रिदम समझो, जब तुम इसका रिदम समझ जाओगे तो ये बहुत इसमें मज़ा आने लगेगा तुम्हें, क्योंकि ये बहुत सुंदर तरीके से लिखी गई है। तो म्यूज़िक के आदमी थे, तो उन्होंने जैसे यही तीसरा सर्ग जो है उसी का, कृष्ण का जो जो मैंने शुरुआत जो पढ़ी है, वो उन्होंने मुझे बताया कि मैत्री की राह बताने को, सबको सुमार्ग पे लाने को, भीषण विध्वंस बचाने को, ये वाला जो लाइन थी, तो उन्होंने म्यूजिकली मुझे बताया। उन्होंने कहा देखो एक एक तरह का एक रिदम और एक तरह का एक ट्यून है इसके अंदर, तररा रे रा रे रा रा रा, तररा रा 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 रा, तररा रे रा रे रा रा रा, तारा रा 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 रा।
तो मुझे ये बहुत फैसिनेटिंग लगा और रश्मिरथी फिर मैंने उस रिदम में पढ़नी शुरू की, और जब मैंने पढ़ी तब से लेकर और आज तकरीबन तकरीबन मुझे पैंतीस अड़तीस साल हो गए हैं, मैं रश्मिरथी हमेशा पढ़ता हूँ, जब मन करता है उसको मैं पढ़ लेता हूँ। तो ये रश्मिरथी से मेरा परिचय था। अब आपका सवाल कि जो मैंने पढ़ा वो है तो रश्मिरथी, लेकिन मैंने इसको वैसा नहीं पढ़ा जैसा लिखा गया। ये बात सही है। रश्मिरथी जो है ये महाकाव्य है, और यहां पर मैंने कैमरे के सामने इसको एक परफॉर्मेंस पीस की तरह ट्रीट किया है। तो आ, ये काफ़ी बड़ा तृतीय सर्ग जो है उसका ये प्रथम भाग है, और इसमें बहुत सारी लाइंस हैं और बहुत सारी बातें हैं, बहुत खूबसूरत चीज़ें लिखी हुई हैं। लेकिन मेरा पहला काम, जैसा अक्सर हम लोग फिल्म में भी करते हैं कि जब हम लोग फिल्म शूट करते हैं तो बहुत सारी चीज़ें हम लोग उसमें रिकॉर्ड करते हैं, और जब हम एडिट करते हैं उसको तो उसमें से उसका मूल कितना ज़रूरी है जो उस उतनी उतनी परफॉर्मेंस को, उतनी चीज़ को उतनी देर होल्ड कर सके। सो ये मेरा मुख्य वो था जिसकी वजह से मैंने आ, मैं इस बात के लिए पहले क्षमा मांग लेता हूँ कि रश्मिरथी को मैंने इसमें एडिट किया है। किस लाइन के बाद कौन सी लाइन आती है ये ज़रूरी नहीं है कि रश्मिरथी में आपको ऐसी ही पढ़ने को मिलेगी जैसा कि आपको इस परफॉर्मेंस में सुनने को मिली है, लेकिन उसका मूल क्या है उसको ध्यान में रखते हुए मैंने उन लाइंस को एडिट किया। दूसरी बात ये कि कुछ शब्द मैंने इसमें बदल दिए हैं। ये बहुत बड़ा आरोप भी हो सकता है और ये बहुत बड़ी कहना चाहिए कि धूर्तता या क्या कहेंगे बेईमानी <laughs> कहिए या है ना एरोगेंस कहिए या जो भी कहिए, पर ऐसा मेरे दिमाग में कुछ नहीं था। ये कविता मैं अक्सर आ, लोगों को सुनाता हूं क्योंकि मुझे बहुत पसंद है, बहुत लोगों को बहुत पसंद है। जो हिंदी भाषी लोग हैं, जो पढ़े लिखे लोग हैं, जिन्हें साहित्य का ज्ञान है, वो इसको बखूबी समझते हैं। लेकिन जब मैं इसे आम जनता में पढ़ता हूं या आम लोगों के बीच में, जैसे मेरे असिस्टेंट्स हैं जो फिल्म में मुझे असिस्ट करते हैं, अब कोई गुजरात से है, कोई महाराष्ट्र से है, कोई मैंगलोर से है, कोई दिल्ली से है। ज़रूरी नहीं है कि उनकी हिंदी सबकी इतनी अच्छी हो कि वो हर शब्द समझ पाएं। उन्हें अच्छा बहुत लगता है, लेकिन बहुत सारी बातें समझ में नहीं आती। जैसे मैंने इसमें लिखा था, इसमें शब्द मैंने चेंज किया कि तू ही तो कुंती का प्रथम लाल। जो असली शब्द है वो है तू प्रथा कुक्षी का प्रथम लाल। अब जिस संदर्भ में ये बात कही जा रही है, एक तो मैं पूरा पूरा रश्मिरथी नहीं पढ़ रहा हूं, सो उसका संदर्भ जो है वो नहीं मिल पाता है, तो उसको थोड़ा एक्सेसिबल बनाने के लिए कुछ शब्दों को, ताकि जैसे धनु धरना है, वो धनु की जगह मैंने उसको धनुष बोला पूरा, ताकि वो शब्द पूरी तरह से समझ में आए, ताकि ये मोर एक्सेसिबल हो, जो ज़्यादा लोग समझ पाएँ, उनकी वोकैबुलरी में वो शब्द उसके आसपास जहाँ तक पहुँच सकता है पहुँच जाए। तो ये आ, कोशिश थी मेरी। आ, मैं ये नहीं कह रहा कि इस कोशिश में मैं सफल हुआ हूँ या असफल हुआ हूँ, ये तो खैर आप फैसला कीजिए, लेकिन मैं इसको ये कहूँगा कि एक तरह से इसको अगर माना जाए तो ये रश्मिरथी का एक छोटा सा, उसके एक सर का छोटा सा नाटकीय रूपांतरण है, जो नाटक की जो लिए जो ज़रूरी चीज़ें होती हैं। जैसे कि मैं I am quite confident कि ये जो ये जो पीस इस वक्त मेरे हाथ में है, ये uh, बाकायदा परफॉर्म किया जा सकता है, चाहे इसको तीन actors परफॉर्म करें, एक नरेटर, एक कर्ण और एक कृष्ण, या एक आदमी परफॉर्म करे, तो ये फिर भी एक परफॉर्मेंस के तौर पे ये हो सकता है। और मैं फिर से क्लियर कर देता हूं कि ये नाटकीय रूपांतरण है, उसका एक प्रेजेंटेशन है, ना कि ये रेसिटेशन ऑफ द पोएट्री है।
तो साथियों, ये थी नई धारा एकल श्रृंखला की अंतिम कड़ी। इस श्रृंखला में हमने 10 जाने माने अभिनेताओं और अभिनेत्रियों से उनकी पसंद की नाट्य कृतियों और साहित्यिक कृतियों के अंश सुने। अगर आपसे कोई अंश मिस हो गया हो तो आप हमारे YouTube चैनल और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर जाकर के उन्हें सुन सकते हैं। और प्लीज़ आपसे अनुरोध है कि आप हमारा YouTube चैनल और सोशल मीडिया के जो प्लेटफॉर्म है सब्सक्राइब करें अगर आपने अब तक नहीं किया है। और हाँ, एक अनुरोध और है कि आपके जो भी सुझाव हों, कमेंट्स हों, उनसे हमें अवश्य अवगत कराएं ताकि हम अपने कार्यक्रम को और बेहतर बना सकें।
अगर आपकी साहित्यिक कार्यक्रमों में रुचि है तो प्लीज़ आप जुड़े रहिए नई धारा से। नमस्कार।